प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात हिंदी व्याकरण में शब्द विचार के बारे में शब्द के रचना के आधार पर भेद पढ़ेंगे। पिछली बार हमने शब्द के भेद उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर पढ़े थे। तो बताओ कि उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? ठीक है, पाँच भेद होते हैं। कौन कौन से? तत्सम, यस, तद्भव, देशज, विदेशी और संकर, यस। अब आज पढ़ेंगे बच्चों रचना के आधार पर शब्द के भेद। रचना के आधार पर शब्द के तीन प्रकार होते हैं। रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योगरूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द का मतलब क्या है बच्चों? कि जिसके टुकड़े करने पर कोई सार्थक अर्थ ना निकले, उसे रूढ़ कहा जाता है। यौगिक शब्द जो दो शब्दों के योग से बने हों, क्योंकि यौगिक का मतलब क्या है? योग करना, जोड़ना, मिलाना। योगरूढ़ शब्द, इसमें भी योग शब्द आया है, यानी दो शब्दों के योग से बनेंगे। लेकिन रूढ़ रूढ़ का मतलब किसी विशेष अर्थ को प्रकट करें, किसी विशेष अर्थ के लिए प्रकट किए जाते हैं, विशेष व्यक्ति के लिए प्रकट होते हैं। आइए इन्हें डिटेल में स्टडी करते हैं। रूढ़ शब्द, जो शब्द किसी विशेष अर्थ के लिए प्रसिद्ध हो गए हैं, उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। एक तो ये विशेषता है इनकी कि किसी विशेष अर्थ के लिए प्रसिद्ध हो जाएँ। दूसरा, इनके सार्थक खंड खंड यानी टुकड़े नहीं किए जा सकते। जैसे चित्र चित्र शब्द बच्चों चित्र के लिए प्रसिद्ध हो गया है, और अगर हम चित्र शब्द के टुकड़े करें, ची और त्रय, इनका कोई अर्थ नहीं निकलता। इसी तरह मेज मेज शब्द मेज के लिए प्रसिद्ध हो गया। मेज के अगर टुकड़े करते मे और दूसरा जय, मे का और जय का अलग से कोई सार्थक अर्थ नहीं है। तो बच्चों रूढ़ शब्द में दो बातें याद रखना, पहले किसी विशेष अर्थ के लिए प्रकट हो जाएँ, प्रसिद्ध हो जाएँ, और दूसरा उनके टुकड़ों का सार्थक अर्थ नहीं है।
सेकंड है यौगिक शब्द। जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बने होते हैं, दो शब्द जुड़ जाएं या दो से अधिक शब्दों का योग हो जाए तो उन्हें यौगिक शब्द कहते हैं। इनके टुकड़े करने पर अर्थ निकलता है, क्योंकि दो शब्दों के योग से बने हैं तो दोनों शब्दों का भी अपना अलग-अलग अर्थ होता है। जैसे विद्यालय, विद्यालय शब्द बच्चों दो शब्दों से मिलकर बना है, विद्या प्लस आलय। विद्या का अपना अर्थ है कि हमारी जो पढ़ाई है विद्या, आलय, आलय का मतलब घर होता है कि विद्या का जो घर है उसे विद्यालय कहा गया है। तो विद्यालय शब्द बच्चों यौगिक शब्द है क्योंकि दो शब्दों से मिलकर बना और इसके जो टुकड़े किए दोनों शब्दों का सार्थक अर्थ निकलता है। तीसरा है बच्चों योग रूढ़ शब्द। जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बनते हैं, क्योंकि योग रूढ़, योग रूढ़ में भी योग शब्द आया है तो ये भी दो शब्दों के योग से बने होते हैं या दो से अधिक शब्दों का योग करके बनते हैं और किसी विशेष अर्थ के लिए प्रसिद्ध हो जाते हैं। ये इसमें अलग नई बात है, यौगिक से इसको भिन्न बनाती है, अलग बनाती है कि यौगिक में भी दो शब्दों का योग था, दो या दो से अधिक शब्दों का, इसमें भी दो या दो से अधिक शब्दों का योग है। लेकिन यौगिक शब्द में बच्चों दो शब्दों के, यौगिक शब्द में यौगिक शब्द के टुकड़े करने पर उनका अपना अपना अर्थ है, जबकि योगरूढ़ में उस शब्द का एक विशेष अर्थ, विशेष अर्थ के लिए प्रसिद्ध हो जाते हैं, उन्हें योगरूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे दशानन, दशानन दो या दो से अधिक शब्द मिलकर बना है कि दस सिर वाला, जिसके दस सिर होते हैं उसको दशानन कहा गया है। तो तीन शब्दों के योग से मिलकर बना दशानन, यानी दस आनन है जिसके या दस सिर वाला। और किसी विशेष व्यक्ति के लिए इसको प्रसिद्ध करा, कहा किया गया है कि रावण के लिए ही इसको प्रयोग किया जाता है। दशानन और तो हम किसी को कहते नहीं, केवल रावण के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि विशेष अर्थ है इस शब्द का, एक विशेष व्यक्ति के लिए प्रसिद्ध हो गया है, इसलिए यह योगरूढ़ शब्द कहलाता है। इसी तरह बच्चों नीलकंठ शिव जी के लिए प्रसिद्ध है, लंबोदर गणेश जी के लिए प्रसिद्ध है, नंदलाल श्री कृष्ण के लिए, चतुर्भुज विष्णु के लिए प्रसिद्ध शब्द हैं, इसलिए ये योगरूढ़ शब्द कहलाते हैं। तो बच्चों आज आपको इन तीनों भेदों को अच्छे से याद रखना है कि ये रचना के आधार पर तीन भेद हैं और पिछला भी रिवाइज करना है ताकि शब्द के जो भेदों के आधार हैं उनको आप अलग-अलग से याद रख सको। नेक्स्ट टाइम हम पढ़ेंगे अर्थ के आधार पर शब्द के भेद। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।